आज हम लोग गणित विषय के अंतर्गत महत्तम समापवर्तक की जानकारी प्राप्त करेंगे। महत्तम समापवर्तक वह संख्या होती है जो किसी दो संख्याओं को विभाजित करती है। दो संख्याओं को विभाजित करने की कई संख्याएँ हो सकती हैं, लेकिन वो सबसे बड़ी संख्या जो दोनों संख्याओं को विभाजित करे महत्तम समापवर्तक कहलाती है। हम ये देख सकते हैं कि दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समापवर्तक वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जिससे वे संख्याएँ पूर्णतः विभाज्य हों। आइए हम महत्तम समापवर्तक को कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझते हैं। हमने दो संख्याएँ ली, 24 और 40। अगर हम 24 के अपवर्तक निकालें तो वो क्या होंगे? 24 के अपवर्तक, अर्थात वह संख्याएँ जिनका भाग पूरी तरह से इस 24 में चला जाए, जो 24 को पूरी तरह से विभाजित कर दें। जैसे 2, क्योंकि 2 24 को विभाजित करेगा, 3 भी 24 को विभाजित करेगा, और क्या संख्याएँ हो सकती हैं? 4, 6, 8 और 12। ये वो संख्याएँ हैं जो इस 24 को पूरी तरह से विभाजित कर देंगी, और स्वयं 24 भी, क्योंकि 24 भी स्वयं को एक बार विभाजित करेगा। तो अब ये अपवर्तक हो गई 24 की। इसी तरह से अगर हम 40 के अपवर्तक निकालें, 40 के अपवर्तक होंगे 2, आप ध्यान दीजिएगा 2 भी 40 को विभाजित करेगा, 4, 5, 10 और बीच में हमने छोड़ा है 8, 8 भी विभाजित करेगा, 8 पंजे 40, 10 चौको 40 और 20 और स्वयं 40 भी। आइए देखें 24 और 40 के अपवर्तक में समानता कहां कहां है। आप देखिए यहां पर है 2 और यहां पर भी 2, अर्थात 2 ये सम अपवर्तक हुआ, अर्थात दोनों को 24 और 40 को दोनों को दो विभाजित करता है। तो ये सम अपवर्तक हुआ, दोनों को जोड़ के कहें तो समापवर्तक हुआ, यानी समान अपवर्तक। ये चार यहां पर है और चार यहां पर भी है, तो चार भी समापवर्तक हुआ। इसके बाद ये आठ है और यहां भी आठ है, आठ भी समापवर्तक हुआ। फिर बारह और चौबीस है, यहां दस है, बीस है और चालीस है। तो इनमें कोई ऐसी संख्या नहीं है जो समान रूप से इसको विभाजित कर रही हो। तो हमको समापवर्तक मिले दो, चार और आठ। समापवर्तक दो, चार और आठ। अब प्रश्न यह उठता है कि ये जो तीन समापवर्तक हमें मिले हैं 24 और 40 के, इसमें सबसे बड़ा कौन सा है? सबसे बड़ा अर्थात जो सबसे बड़ा हो, महत्तम का अर्थ भी सबसे बड़ा होना ही होता है। इसमें आप ये देखिए कि इसमें आठ सबसे बड़ा है। इसका अर्थ यह हुआ कि आठ वह समापवर्तक है जो महत्तम है। तो महत्तम समापवर्तक का अर्थ यह हुआ कि वो बड़ी से बड़ी संख्या जो किन्हीं दो संख्याओं को पूरी तरह से विभाजित कर दे, वो महत्तम समापवर्तक होती है। इसको निकालने के और तरीके हम सीखेंगे। सबसे पहला तरीका है अभाज्य गुणनखंड विधि से। अभाज्य गुणनखंड विधि। तो सबसे पहले हम 24 के अभाज्य गुणनखंड निकाल लें। 24 के अभाज्य गुणनखंड होंगे, दो से भाग करें 12, फिर दो से इसमें भाग करें 6, फिर दो से भाग करें 3, और 3 से भाग किया तो 1। तो 24 के अभाज्य गुणनखंड हो गए दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। आप देखें दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन बराबर चौबीस। इसी तरह से अगर हम 40 के अभाज्य गुणनखंड निकालें तो दो से भाग करेंगे तो ये 20, इसको फिर हम दो से भाग कर सकते हैं तो ये होगा 10, इसको फिर हम दो से भाग करें तो ये दो पंजे दस पांच बार जाएगा, और पांच अब दो या तीन से नहीं कटेगा तो इसको पांच से ही काटना पड़ेगा, पांच एकम पांच। तो ये जो दो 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 और पांच आए हैं ये 40 के अभाज्य गुणनखंड होंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे पांच।
तो अभाज्य गुणनखंड हमारे सामने आ गए। अब देखें कि कौन इसमें समान रूप से विभाजित कर रहे हैं, दोनों में समान कौन से हैं, क्योंकि सम अपवर्तक हम ढूंढ रहे हैं ना। तो एक तो ये दोनों में समान हो गया, यह भी समान हो गया, यह भी दोनों में समान है। तो जो दोनों में समान है वो हम अलग लिख लेते हैं, तो वो हमें मिलेगा समापवर्तक के रूप में, अर्थात दो ये आया, फिर दूसरे को हमने लिया दो, फिर ये दूसरे को लिया दो, तो दो गुणे दो गुणे दो सब हो गए। अब ये तो समान नहीं है दोनों में, इसलिए दोनों को हमने छोड़ दिया। तो अब इन दोनों का जो गुणनफल प्राप्त हुआ दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी चार दूनी आठ, अर्थात ये जो आठ हुआ ये चौबीस और चालीस को विभाजित करेगा। दो भी विभाजित कर रहा था, ये भी विभाजित कर रहा था, चार भी, लेकिन ये जो आठ सबसे बड़ी संख्या हो गई जो दोनों को समान रूप से विभाजित करती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि आठ वह अपवर्तक हुआ जो दोनों में समान है और सबसे बड़ा भी है, अर्थात ये महत्तम समापवर्तक हुआ। एक और विधि है जिसके द्वारा हम महत्तम समापवर्तक निकाल सकते हैं, वो है भाग विधि। भाग विधि से हम कैसे निकालेंगे? दो संख्याएँ हैं हमारे पास, एक संख्या है 40 और दूसरी संख्या थी 24। 40 और 24 दोनों को, दोनों के बीच में अगर हमें महत्तम निकालना है तो भाग विधि यह है कि इन दोनों संख्याओं को हम आपस में ही भाग कर दें, अर्थात 24 को 40 में भाग करें। आप देखिए 24 में 40 से भाग करेंगे तो केवल एक बार जाएगा, दो बार नहीं जा पाएगा, क्योंकि 24 दूनी 48 होता है, तो ये 24 एकम 24। अब इसको हम उसमें से घटाएंगे तो घटाने पे 10 में से 4 गया 6, 4 में से 2, 3 में से 2 जाएगा 1, 16 आया। ये जो शेष बचा इसमें इस संख्या को ला करके फिर से भाग करेंगे। सॉरी, इस 16 को जब हम फिर भाग करेंगे तो ये एक बार जाएगा, 16 एकम 16, घटा लीजिए, ये 8 आया। अब ये जो यहां से जिससे हमने भाग किया था उससे फिर हम भाग करेंगे, 8 दूनी 16 और शेष कुछ नहीं बचा अर्थात शून्य बचा। तो ये 8 वो संख्या हुई जो अंत में शेष को विभाजित कर दिया, अर्थात ये 8 वह संख्या सबसे बड़ी मिली जो 24 और 40 का महत्तम है।
चौबीस चालीस का महत्तम समापवर्तक को संक्षेप में म लिख सकते हैं, ये बराबर होगा आठ के। दोनों विधियों से महत्तम समापवर्तक एक ही संख्या आती है। पहली विधि जो हमने देखी थी वो अभाज्य गुणनखंड विधि कहलाती है और दूसरी विधि जो अभी हमने की वो भाग विधि कहलाती है। तो इस तरह से दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समापवर्तक वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जिससे वे संख्याएं पूर्णतः विभाज्य हों। तो आज हम लोगों ने महत्तम समापवर्तक निकालना सीखा है। आगे हम गणित विषय में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे।